फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे famous poet D. H. Lawrence की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है Money Madness. फ्रेंड्स, मनी का मतलब होता है पैसा और मैडनेस का मतलब होता है पागलपन। तो Money Madness का मतलब हुआ पैसों के लिए पागलपन। आज की हमारे इस प्रेजेंट टाइम में मनी का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। हमारे हर एक काम को पूरा करने के लिए हमें पैसों की, मनी की ज़रूरत होती है। लेकिन मनी हमारे लिए सिर्फ वहाँ तक सीमित नहीं रही है। मनी क्या है, ये हमारे लिए हमारी हैप्पीनेस का कारण बन चुकी है और इसलिए एक तरह से हम कह सकते हैं कि हम इस मनी को लेकर के मैड या इंसेन होते जा रहे हैं। हम अपने पैसे को खर्च नहीं करना चाहते हैं। हम पैसों के आधार पर दूसरे लोगों को जज करते हैं और अगर किसी के पास पैसे नहीं होते हैं, वो गरीब होता है, तो हम उसे एक सही इंसान भी नहीं मानते हैं। पैसा हमारी लाइफ में इतना ज़्यादा घुस चुका है, इतना ज़्यादा पैसे ने हमें कंट्रोल कर लिया है कि पैसे खर्च करने पर हमें तकलीफ़ होती है, दर्द होता है और हम अपने पैसे को हमेशा सहेज कर रखते हैं। ये पैसा इतना ज़्यादा हमें कंट्रोल करने लगा है कि हम अपने रिलेटिव्स तक की केयर नहीं करते हैं। तो ओवरऑल ये जो पैसे के लिए पागलपन है, ये जो Money Madness है, इस पोएम में इसे ही पोइट ने डिस्क्राइब किया है। फ्रेंड्स, पोएम थोड़ी लंबी है, लेकिन पोएम की लाइंस को पढ़कर आप समझ जाएंगे कि किस तरह पोएट जो हैं वो इस Money Madness से पूरी तरह से परेशान हो चुके हैं। फ्रेंड्स, D. H. Lawrence का पूरा नाम था डेविड हर्बर्ट Lawrence. उनका जन्म हुआ था 11 सितंबर 1885 में और उनकी डेथ हुई थी 2 मार्च 1930 में। वो एक इंग्लिश राइटर और पोइट थे और उनकी वर्क्स में ज़्यादातर इमोशनल हेल्थ, वाइटैलिटी, इंस्टिंक्ट इस तरह की थीम्स को डिस्कस किया जाता था। उनकी फेमस वर्क्स में Sons and Lovers, The Rainbow, Women in Love ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। Money is our madness, our vast collective madness. यानी पैसा, मनी जो है वो हमारा पागलपन है, हमारा वास्ट यानी बहुत ही ज़्यादा बड़ा और कलेक्टिव यानी फैला हुआ, सबका जुड़ा हुआ मैडनेस है। यानी ये किसी एक इंडिविजुअल की प्रॉब्लम नहीं है, ये सबकी प्रॉब्लम है कि पैसा क्या है, हमारा पागलपन बन चुका है। And of course if the multitude is mad, the individual carries his own grain of insanity around with him.
यानी ऑफ कोर्स बिल्कुल ये बात साबित है कि इफ़ द मल्टीट्यूड यानी एक पूरा ग्रुप अगर पागल है, इज़ मैड, यानी अगर पूरा ग्रुप ही पागल है पैसे के पीछे, तो जो इंडिविजुअल है, जो एक अकेला इंसान है, उसके मन में क्या होगा, एक ग्रेन, एक छोटा सा हिस्सा कह सकते हैं इंसैनिटी का, पागलपन का अपने साथ ज़रूर होगा। यानी अगर एक पूरा ग्रुप पागल है तो हर एक इंडिविजुअल भी, हर एक इंसान अकेला भी ज़रूर थोड़ा पागल ज़रूर होगा। यानी हम पूरी तरह से ये कह सकते हैं कि पैसे के पीछे पूरा ग्रुप भी परेशान है और एक अकेला इंसान भी। I doubt if any man living hands out a pound note without a pang. यानी मुझे डाउट है, मुझे संदेह है इस बात पर कि कोई इंसान अपने हाथों से एक पाउंड का नोट निकालकर अगर खर्च करेगा तो उसे दुख नहीं होगा। पैंग यानी उसे दुख नहीं होगा। And a real tremor if he hands out a ten pound note. यानी एक पाउंड के नोट पर तो उसे ज़रूर दुख होगा, लेकिन जब वो टेन पाउंड का नोट खर्च करेगा तो क्या होगा, उसे एक रियल ट्रेमर फील होगा, यानी उसके हाथ कांपने लगेंगे, उसकी तबीयत बिगड़ने लगेगी, इतना बुरा हाल हो जाएगा। यानी पैसे को इतना ज़्यादा लोग उस पर आश्रित हैं, इतना ज़्यादा लोग पैसे कमाना चाहते हैं कि उसे खर्च करने में उनकी हालत बिगड़ने लगती है, उन्हें दुख होने लगता है। We quail, money makes us quail, यानी हम घबरा जाते हैं। क्वेल का मतलब होता है घबराना, तो हम घबरा जाते हैं। और ये किसके कारण होता है? तो मनी के कारण, पैसे के कारण हम घबरा जाते हैं। It has got us down, we grovel before it in strange terror. यानी इसने पूरी तरह से हमें कंट्रोल कर लिया है। हम क्या करते हैं, ग्रोवल करते हैं, इसके चारों तरफ रेंगते हैं अपने डर के कारण। एक स्ट्रेंज टेरर है, अजीब सा डर है हमारे मन में कि हमारा पैसा हमसे दूर हो जाएगा, तो हम इसी पैसे के चारों तरफ घूमते रहते हैं। And no wonder for money has a fearful cruel power among men. और इसलिए इस बात पर कोई आश्चर्य नहीं होता कि पैसे के पास क्या है, एक पावर है, ऐसा पावर जो डरावना है, ऐसा पावर जो क्रूएल है, लोगों की परवाह नहीं करता। और ये पावर किसके ऊपर है? तो इंसानों के ऊपर। इतना पावर है पैसे को कि वो लोगों को डरा सकता है, उन्हें परेशान कर सकता है। But it is not money we are terrified of. लेकिन अब यहाँ पोइट कहते हैं कि सच तो ये है कि हम पैसे के कारण डरे हुए नहीं रहते हैं, हमें पैसों से डर नहीं लगता। It is the collective money madness of mankind. हमें किससे डर लगता है? तो ये जो कलेक्टिव Money Madness है, पूरी दुनिया में ये जो पैसे का पागलपन है इंसानों में, इससे हमें डर लगता है, क्योंकि लोग क्या करते हैं, पैसों के आधार पर आपको जज करते हैं।
For mankind says with one voice, how much is he worth, has he no money, then let him eat dirt and go cold. यानी पूरी मैनकाइंड जो है वो एक आवाज़ में कहती है। क्या कहती है? क्वेश्चंस करती है। क्वेश्चन करती है कि उसके पास कितने पैसे हैं, क्या उसके पास पैसे नहीं हैं? अगर पैसे नहीं हैं तो छोड़ो, उसका ख्याल रखने की ज़रूरत नहीं है, उसे मिट्टी खाने दो और ठंड में उसे सड़ने दो, उसका ध्यान रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, उसे समाज में खुश रहने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उसके पास पैसे नहीं हैं। यानी पैसे के आधार पर समाज में आपको कैसे ट्रीट किया जाएगा ये तय होता है। And if I have no money they will give me a little bread so I do not die. यानी अगर मेरे पास बिल्कुल भी पैसे नहीं होंगे तो क्या होगा, ये जो समाज है, ये जो मैनकाइंड है, ये मुझे खाने के लिए थोड़ा सा ब्रेड दे देगा ताकि मैं भूख से ना मर जाऊँ। But they will make me eat dirt with it. लेकिन उसके साथ वो क्या करेंगे, वो मुझे गंदगी खाने को मजबूर करेंगे। यानी वो मेरी जो स्टेटस है, जो मेरी हालात है, उसे सुधारेंगे नहीं, बस मुझे मरने नहीं देंगे, इतना ही वो मुझ पर काइंडनेस दिखाएंगे, रहम करेंगे। I shall have to eat dirt, I shall have to eat dirt if I have no money. यानी अगर मेरे पास पैसे नहीं होंगे तो क्या होगा, मुझे गंदगी खानी होगी, मतलब मेरी हालात जो है वो बिगड़ती चली जाएगी, मैं मरूंगा नहीं लेकिन मेरी ज़िंदगी जो है वो जीने लायक भी नहीं रहेगी। तो आखिर ऐसी सिचुएशन में क्यों लोग पैसे के पीछे नहीं भागेंगे? अगर आपको पैसों पर ही जज किया जाएगा तो पैसे के पीछे भागना लाजमी है। It is that that I am frightened of. और ये वो कारण है जिसके कारण मैं डरा हुआ हूँ, इसी कारण से मैं पैसे के पीछे पागल हूँ, मैं पैसे कमाना चाहता हूँ। And that fear can become a delirium. और ये जो फियर है, ये जो डर है, ये एक डेलीरियम बन सकता है, यानी एक तरह से कह सकते हैं एक विक्षिप्तता बन सकती है, आपको आपके समाज से दूर कर सकती है। It is fear of my money mad fellow man. और ये डर किसका है? तो मेरे जो फेलो मैन हैं, जो मेरे साथ रहने वाले लोग हैं और जो पैसों के पीछे पूरी तरह से पागल हो चुके हैं। We must have some money to save us from eating dirt. यानी हमारे पास थोड़े पैसे होने चाहिए ताकि हम गंदगी ना खाएं। यानी पोइट कह रहे हैं कि ये भी सही नहीं है कि हम पैसे को पूरी तरह से छोड़ दें, पैसे से मतलब नहीं रखें, पैसा भी ज़रूरी है ताकि हम गंदगी ना खाएं। And this is all wrong. और फिर ये सब कुछ गलत है, एक भी चीज़ जो अभी तक मैंने कही वो सब गलत है। ना पैसे के पीछे पागल होना सही है, ना पैसे को छोड़ना सही है, और ना ही ऐसे लोगों का ख्याल रखना गलत है जिनके पास पैसे ना हों।
Bread should be free, shelter should be free, fire should be free. यानी कुछ चीज़ें हैं जो हमारी बेसिक ज़रूरतें हैं और वो फ्री होनी चाहिए, उसके लिए हमें पैसे नहीं देने चाहिए। हमें खाना या घर या आग, इस तरह की चीज़ें हमेशा फ्रीली मिलनी चाहिए। To all and anybody, all and anybody all over the world. किसी को भी, चाहे वो दुनिया में कहीं भी क्यों ना हो, उसे खाना, उसे रहने की जगह और उसे आग यानी वार्मथ जिसे कह सकते हैं, वो उसे फ्रीली मिलनी चाहिए। उसके लिए उसे पैसे देने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। We must regain our sanity about money before we start killing one another about it. अब पोएट लास्ट लाइन में क्या कह रहे हैं, एक एडवाइस दे रहे हैं कि हमें अपने इस पागलपन को छोड़ना चाहिए और वापस से हमें सही तरीके से सोचना चाहिए, अपनी सैनिटी को वापस पाना चाहिए। क्योंकि क्या होगा, अगर हम पैसे के पीछे यूं ही पागल होते रहेंगे तो एक दिन ऐसा भी आएगा जब हम एक दूसरे को पैसों के लिए मारना शुरू कर देंगे। और ये होता ही है फ्रेंड्स, जो लोग एक दूसरे को ठग देते हैं या जो चोर होते हैं वो अक्सर क्या करते हैं, लोगों को मार देते हैं, उन पे हमला करते हैं उनसे पैसे छीनने के लिए। It's one thing और द अदर. और ये आखिरी लाइन कहती है कि या तो ये होगा या ये होगा, या तो लोग पैसे के लिए एक दूसरे को मारना शुरू कर देंगे या फिर लोगों में अकल आ जाएगी, समझ आ जाएगी और वो पैसे के पीछे भागना छोड़ देंगे। इन दोनों में से कोई एक चीज़ तो ज़रूर होगी। और यहाँ पर फ्रेंड्स ये पोयम ख़त्म होती है। पोयम में बेसिकली यही बताया गया है कि आज के ज़माने में पैसे की क्या वैल्यू है, लोग कैसे पैसे के पीछे भागते रहते हैं और किस तरह पैसा जो है वो लोगों को कंट्रोल कर रहा है। तो फ्रेंड्स ये थी D. H. Lawrence की पोयम Money Madness. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।